हेलो फ्रेंड्स वेरी गूड आफ्टेनून कैसे हैं आप सब होब आप सब अच्छी होंगे जैसा कि आपको पता है यह हमारा बिजनस कम्यूनिकेशन चैप्टर 12 का नेक्स टॉपिक चल रहा है जो कि है फॉर्म्स ओफ ड्राफ्टिंग ड्राफ्टिंग कितने तरीके के होते हैं ठीक है तो ड्राफ्टिंग बहुत देख लेते हैं बहुत तरीके के होते हैं ओफिस लेटर होता है ओफिस मेमोरेंडम होता है सर्कुलर होता है जो कि अपने पेचले में सब कुस देखा है ठीक है वीडियो में अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाके देख लिजे ओफिशियल ओडर होता है, डेमी, सेमी, ओफिशियल लेटर होता है, प्रेस कम्यूनिक होता है, प्रेस नोट होता है, सैंक्शन लेटर होता है, अनेफ ओफिशियल होता है, इंडोस्मेंट लेटर होता है, नोटिफिकेशन लेटर होता है, और रिजल्यूशन लेटर होता है, आग रिमाइनडर लेटर होता है मतलु लेटर किसी वी तरीके की होता है तो आफिस परपसे लिख रहे हैं यह ओफिस कोई मेमोरिंडम तयार करना वह सब को भी जेना हो सर्कुलर लेटर जैसे जानते हैं कि हम एक ही मैसेज बहुत लोगों को भीज रहे हैं ऑफिशियल ओडर क कि हाफ गवर्मेंट हाफ प्राइवेट कंपनी तो उसको हम लोग सेमी ऑफिशियल बोलते हैं प्रेस कमिन के जैसे कि प्रेस को कोई इंफॉर्मेशन हमें देनी है तो हम उसके लिए क्या कर रहे हैं लेटर लिख रहे हैं प्रेस नोट जाली हमें करना है तो ठीक है कि अगर हम क्या कर रहे हैं कि अपने यहां पर लोगों को बुला रहे हैं और प्रेस में मीटिंग करा रहे हैं तो उसके लिए हम क्या करते हैं लेटर लिखते हैं सैंक्शन लेटर कोई चीज का अगर सैंक्शन हो जाता है तो उसके लिए सैंक्शन कराने के लिए अन ओफिशियल लेट इंडोस्मेंट लैटर म Bundes दूसरे को इंडोसे समय किसी को आपको सूरों करें है रिजुलीशिशन पैस्ट नहीं ओ विजडर किरोगत दूशंड यह टेलिग्राम लिखना रहा हो तो इसी को idag को आप्जी में हो दूश में हो प discouraged होप आपको वीडियो समझ में आया होगा अगर फिर भी कहीं भी कोई भी दिक्कत हो तो आप मुझे कमेंट सेक्षन में कमेंट करके पूश सकते हैं थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग मैं वीडियो प्लीज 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 लाइक सब्सक्राइब और शेयर मैं चैनल और अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप मेरे दिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं थैंक यू सो मच